नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों HPPSC SET 2020 की जो परीक्षा 22 नवंबर 2020 को हुई थी, उसकी ऑफिशियल आंसर की आज अपलोड कर दी गई है। अगर आपने अभी तक ऑफिशियल आंसर की नहीं देखी है या फिर आपको किसी तरीके की परेशानी आ रही है या तक आप तक अभी तक आंसर की नहीं पहुंच पाई है, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने फ़ोन से ही जो ऑफिशियल आंसर की है उसको अपलोड कर सकते हैं, वो भी ऑफिशियल वेबसाइट से ही। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने अपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। तो देखिए जैसे ही आप अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का सरफेस खुल के आ जाएगा और सीधे ही, चलिए मैं होम पे चला जाता हूँ, यहाँ से आपको सीधे बताता हूँ कि क्या करना है आपने। सबसे पहले देखिए आपने जो HPPSC का होम पेज है वहाँ पर चले जाना है। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही साइट्स को इसको खोल के रखा था, तो यहाँ पर देखिए मैं यूज़ करता रहता हूँ, तो यहीं पर आ गई है। आप भी इसको H P P S C dot H P dot G O V dot in यहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं। तो थोड़ा सा खुलने में ये टाइम लेगा। देखिए जैसे ये खुल जाएगा तो आपने एकदम से ऊपर कर लेना है और सबसे ऊपर स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट है, देखिए इसके ऊपर ही क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा और आपके सामने पूरी की पूरी जो आंसर की है देखिए वो खुल के आ जाएगी। और इसमें जितने भी हमारे सब्जेक्ट में ये परीक्षा हुई है देखिए सबके जो आंसर की है वो खुल के आ जाती है। सबसे पहले केमिकल साइंस की है देखिए, उसके बाद इंग्लिश की है, फिर आपका लाइफ साइंस है और उसके बाद कॉमर्स, फिर इकोनॉमिक्स, फिर ज्योग्राफी और उसके बाद हिंदी की है देखिए, है ना। तो हिस्ट्री का भी है, उसके बाद मैथमेटिकल साइंस की है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आपने सिर्फ एक क्लिक से ही पूरी की पूरी जितने भी सब्जेक्ट्स की ये परीक्षा हुई है सब की सब की जो आंसर की है वो अपलोड हो जाएगी आपके फ़ोन में, डाउनलोड में खुद ब खुद चली जाएगी। तो ये देखिए 27 पेज की है ये, जितने भी सब्जेक्ट में हुई थी, तो ये आप इसको देख सकते हैं। फिर आपने बैक चले जाना है और जैसे ही आप बैक चले जाएंगे देखिए यहाँ से ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो व्हाट्स न्यू में आती रहेंगी। तो आपको क्या करना है कि फिर से पीछे चले जाना है एक बार। जब आप फिर से पीछे चले जाएंगे तो देखिए दोबारा होम पेज पे ही जाना है। जैसे ही आप इसको ओपन कर लेंगे देखिए थोड़ा सा टाइम फिर से ये ले लेगा और जैसे ही ये टाइम लेने के बाद खुल जाएगा तो आपने एकदम से देखिए इसको ऊपर कर लेना है और यहाँ पर दूसरे नंबर पर देखिए पेपर वन आ रहा है तो इसको क्लिक कर देना है एकदम से। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे देखिए तो यहाँ पर ये आ जाएगा खुल के इस तरीके से जो आपका फर्स्ट पेपर है उसकी ऑफिशियल आंसर की भी। तो जितनी भी चार सीरीज़ का ये पेपर था देखिए अलग अलग सीरीज़ थी उसमें चार, booklet A, booklet B, booklet C और बुकलेट डी, तो एक ही पेज में ये खुल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आप सिंपल वे में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और नीचे इन्होंने बताया कि किस तरीके से आप इसमें जो भी आपके प्रश्न गलत थे या जिनके उत्तर गलत हो गए हो गए थे, जिनको आप चैलेंज करना चाहते हैं, तो वो भी आपको दिया गया है कि आप उसको कैसे कर सकते हैं, है ना। Paper one general paper teaching research state eligibility test जो इक्कीस बाईस नवंबर को हुआ था, ठीक है। तो ये सिंपल सा तरीका था कि इस तरीके से आप दोनों पेपर की जो आपके आंसर की है उसको डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन में ही, आपको कहीं भी किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत सिंपल था दोस्तों ये। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।